नमस्कार दोस्तों ये वीडियो दिंद्याल उपादे अंतोदे परिवार सुरुक्षा योजना के बारे में है इस वीडियो में हम देखेंगे दिंद्याल उपादे अंतोदे परिवार सुरुक्षा योजना में ओनलाइन आवेदन केसी किया जाता है इस योजना में अगर ब 6 वरसे ज़्यादा होनी चाहिए और 60 वरसे कम होनी चाहिए अगर ऐसे किसी भी सदे से की मर्त्यू हो जाती है या अपाई जो जोता है तो हर्याना सरकार द्वारा उस परिवार को आर्थिक साहिता दी जाती है पांच लाख रुपे तक आर्थिक साहिता सरकार द्वारा दी जाती है इस वीडियो में मैं आपको पर्मान भी दिखाऊंगा कुछ लोग बोलते हैं कि सरकार द्वारा जो स्कीम चलाई जाती है उनमें उनको साहिता है वो नहीं मिलती है तो इस वीडियो में मैं आपको proof के तोर पे प्रमान भी दिखाऊंगा कि लोगों को इस से लाब है, वो मिलता है, साहिता है, वो मिलती है इस योजना में online आवेदन करना simple सा तरीका है और घर बेठे ही आप free आवेदन कर सकते हो आप ये वीडियो वोच करके घर से जो पातर बेठती है, वो आवेदन करके सरकार से साहिता प्रापत कर सकते हैं तो इस योजना में कैसे आवेदन किया जाता है, इस जानकरी के लिए चलते हैं, लैप्टोप स्क्रीन के नया farm apply करने से पहले मैं आपको एक status दिखाता हूँ, मैंने पहले एक farm apply किया था, वो farm approved हो चुका है ये मैं आपको proof के तोर पे दिखा रहा हूँ, क्योंकि काफी सारे comment आते हैं, कुछ लोग कैते हैं कि इसमें lab नहीं मिलता है इस योजना में तो उनको लाब मिल चुका है 3 लाख रुपे का और उसका मैं status आपको track करके दिखाता हूँ तो status track करने के आपको simply उपपर track request का option मिलेगा यहाँ पे आपको click कर देना है इसके बाद आपके सामने इस तरहें का page खुलेगा इसके सामने यह ticket number है यह farm मैंने 29-23 को apply किया था scheme applied और उसके बाद यह approved हो चुका है farm 2 February 2024 को और इनको लाब है वो 9 February 2024 को amount है वो disperse कर दिया गया यानि कि इनको 9 February 2024 को इनके खाते में पैसे है वो आ चुके है तो दिन द्याल उपादे अन्तोद्य प्रिवार सुरुक्षा योजना में लाब मिलता है और यह मैं प्रूफ दिखाने के लिए आपको दिखा रहा हूँ अब हम देखते हैं कि इसमें online apply के से करें आप घर वेठे ही online apply कर सकते हो बिलकुल free फारम apply करने के लिए आपको official site विजिट करने है site का link आप वो वीडियो की description में मिलेगा link पर click करके आप इस site पर विजिट कर सकते हो इस तरह की site आपके साबने खुलेगी यह dashboard है यहाँ पे आपको उपर option मिलेगा apply scheme का यहाँ पे apply scheme पे आपको click कर देने है इसके बाद आपको यहाँ पे click कर देने है यहाँ पे आपको अपनी family id डालनी है applicant की family id इस column में fill up करने है और get OTP पे आपको click कर देने है इसके बाद आपके registered mobile number पे एक OTP मेसिज आईगा जो family id में registered mobile नमबर है उस पे OTP मेसिज आईगा OTP number आपको इस कालम में fill up कर देना है OTP fill up करने के बाद submit OTP पे click कर देना है इसके बाद family ID से data auto face हो जाएगा यहाँ पे यहाँ पे आपको family number दिखाई देगा जो family ID का number है वो दिखाई देगा यहाँ पे परिवार का मुख्या का नाम दिखाई देगा यहाँ पे आपका address होगा इस परकार से पूरी जानकरी यहाँ से आप check कर लीजिए नीचे आपको member की list दिखाई देगी जो परिवार के सदे से हैं उनकी list आपको यहाँ पे दिखाई देगी जिस वेक्ति की मर्तियों हो चुकी है या disabled हो चुका है जिसके लिए आप फर्म apply कर रहे हो उसको आपको यहाँ से चूज कर लेना है उसके सामने select का option होगा तो मैं यहाँ पे जो परिवार का मुख्य है जो first वेक्ति है उसके लिए apply कर रहा हूँ तो आपको यहाँ सामने select का option होगा इस पे आपको click कर देना है इसके बाद वो वेक्ति dead हो चुका यह disabled है तो आपको choose कर लेना dead है तो यहाँ पे आपको click कर देना है इसके बाद आपके सामने इस तरहें का page खुलेगा यहाँ पे उसका नाम होगा जिसके लिए आप apply कर रहे हो यहाँ पे उसका father name होगा यहाँ पे gender होगा और यहाँ पे date of birth होगी यह detail आपको एक बार check कर लेना यह detail है वो family ID से auto face होती है यहाँ पे आप किस योजना के लिए apply कर रहे हो तो उसका यहाँ पे पूरी जानकरी होगी इसके बाद यहाँ पे आपको date of death डालना है यानि कि मर्तियू किस तारीक होई थी वो आपको तारीक यहाँ पे mention करना यह data death certificate में होता है death certificate के according यहाँ पे data आपको डालना है जो उस वैक्ति का death certificate है उसका number आपको यहाँ पे fill up कर देने और यहाँ पे आपको दिखाई दे रहा है क्या हरियाना में certificate जारी किया गया है यानि कि जो death certificate जारी किया गया है वो हरियाना में जारी किया गया है तो आपक येस पे क्लिक कर देना है और हर्याना में नहीं किया गए तो आपको नो पे क्लिक करके आगे की detail है वो fill up करनी है इसके बाद यहां से आपको district चूज कर लेना है जो भी आपका district है वो यहां से आपको चूज कर लेना है यहां पर आपको block चूज कर लेना है आपका जो भी block है यहां से आपको choose कर लेना है और यहां पर आपको गाउं की list मिलेगी इस block में जितने भी गाउं है उसकी list यहां पर मिलेगी तो आपको आपका जो भी गाउं है वो यहां से आपको choose कर लेना है डिटेल फिलब करने के बाद page को स्क्रोल डाउन कीजिए. स्क्रोल डाउन करने के बाद यहाँ पर authority का नाम जो death certificate जारी करती है, उस authority का नाम आपको यहाँ पर फिलब करना है, इस कालम में जिस वेक्ति का death certificate बना हुआह है, उस death certificate के नीचे आपको authority की detail मिलेगी. वहां से आपको जो भी अथोर्टी की डिटेल है वो नाम आपको यहांपे fill up कर देना है यहांपे आपको जो document है यानि की मर्त्यू certificate है जो death certificate है वो आपको यहांपे upload करना होता है death certificate है वो PDF file हो सकती है, JPG हो सकती है या PNG file हो सकती है और इसका size यह आपको 200 KB से कम रखना है यह सारी detail आपको fill up कर देना है document आपको upload कर देना है और एक बार फिर से आपको जानकरी recheck कर लेना है इसके बाद आपको यहाँ पे नीचे declaration है यह declaration आपको ध्यान से read कर लेना है और check box पे आपको tick कर देना है और apply scheme पे click कर देना है scheme apply करने के बाद यह final step है और scheme आपकी apply हो चुकी है simple सा farm है इसमें आप घर वेठी आवेदन कर सकते हो यहाँ पे आपको उपर token number मिलेगा इसको आप note कर लीजिए your request has been taken your request number यहाँ पे आपको token number दिखाए देगा और यहाँ पे अगर प्रधान मंतरी जीवन जोती बीमा योजना में apply किया हो है तो यहाँ पे आपको yes या no मिलेगा जैसे इन्होंने नहीं किया हो है और प्रधान मंतरी सुरुक्षा बीमा योजना में अगर आवेदन किया हो है तो यहाँ पे आपको yes मिलेगा लेकिन इन्हों ने नहीं किया हुआ है और यहाँ पे आपको status दिखाई देगा status आप open करके देख सकते हो तो इस परकार से आप फारम आपको apply कर सकते हो यह BPL परिवार के लिए scheme है अगर प्रिवार में किसी सदेश्य की मर्ति हो जाती है तो 5 लाख रुपे तक की सहायता सरकार दवारा मिलती है और इसमें सहायता मिलती है जैसे मैंने आपको पहले दिखाया था यह फारम approved हो जाते है और सहायता भी मिलती है तो जो eligible candidate है वो इसमें आवेदन करके सहायता प्रापत कर सकते है आप घर से ही अपने फारम का status भी चेक कर सकते हो free of cost उपर आपको track request का option मिलता है यहाँ पे click करके और यहाँ पे family ID डालनी है और submit करोगे तो आपको जो आपने आवेदन किया है उसका complete status आपको यहाँ से मिल जाएगा तो यह थी जानकरी दीन देल उपादे अंतोदे परिवार सुरुक्षय योजना में online आवेदन करने के बारे में अगर कोई पात्र परिवार है तो वो यह वीडियो वोच करके आसानी से घर बेठे ही free आवेदन करके सरकार से साइता प्रापत कर सकते हैं यह हर्याना सरकार के एक बहतरीन योजना है और इस योजना के तहत जो बीपल परिवार के सदेशिय है उनको साइता दी जाती है अगर इस योजना के बारे में आपको और अधिक जानकरी चाहिए डिटेल में जानकरी चाहिए कि कितनी उमर में आप कितनी साहिता मिलती है, कितनी उमर का वैक्ति है, उसको कितनी साहिता मिल सकती है इस पारकार का मैंने एक dedicated complete वीडियो बनाया हुआ, उसका link है वो वीडियो को description में मिलेगा, वो वीडियो भी आप जरूर वोच कर लीजी, उस वीडियो में मैंने detail में जानकरी बताई हुई है, कि कैसे कैसे इसमें lab है, वो मिलता है, तो वो वीडियो आप जरूर वोच कर लेना, उमीद करता हूँ कि इस वीडियो से आपको जरूर साहिता मिली होगी online आवेदन करने के बारे में, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है, तो इसको आप लाइक जरूर कर दीजिए और आपसे request है कि इस वीडियो को आप share जरूर करना, उन लोगों के साथ जो बीपल परिवार के लोग है, ये government की government की जो schemes है, उसकी जानकरी मिल सके, और इस परकार की और अधिक जानकरी के लिए, आप हमारी website www.edigitalpartsala.com जरूर वीजिट करें, साइट पर कई परकार की government related schemes की जानकरी है, और loan सबंदित जानकरी है, तो साइट जरूर वीजिट करना, साइट का लिंक है, वो वीडियो को description मिलेगा, और चैनल को आपने subscribe नहीं किया हुआ है, तो चैनल को आप अभी subscribe कर लीजिए, वीडियो watch करने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद, जय हिंद, बंदे मात्रम